स्वागत है आपका हमारे चैनल Naval IT Studio में। तो स्टूडेंट चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का क्लास। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक थोड़ी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Naval IT Studio को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि जब भी कोई वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आपसे कोई भी अपडेट मिस न हो। तो चलिए फिर हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि हेल्प लेने के लिए शॉर्टकट की क्या होती है। अगर आपको हेल्प लेना है तो उसके लिए किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे? एफ टू का, एफ थ्री का, एफ फोर का या फिर एफ वन का। करेक्ट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर क्या है? हेल्प लेने के लिए कौन सी शॉर्टकट की है? तो अगर आपको हेल्प लेना तो क्या शॉर्टकट की इस्तेमाल करेंगे? हेल्प लेने के लिए आपका एफ वन की का इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर वन का डी नंबर जो ऑप्शन है एफ वन, एफ वन आपका हेल्प के लिए इस्तेमाल होता है, आपका MS Word हो या फिर लिब्रे ऑफिस, सब में जो है कि हेल्प के लिए एफ वन का इस्तेमाल होता है। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर, जो कि है लिब्रे ऑफिस में रूलर को हाइड और अनहाइड करने के लिए शॉर्टकट की क्या है। अगर आप लिब्रे ऑफिस में रूलर को शो या फिर हाइड करना चाहते हैं तो उसके लिए शॉर्टकट की क्या होगी? Control shift R, control shift P, control shift B या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अगर हम बात करें रूलर को शो हाइड, रूलर क्या होता है कि ये जो है हमारे हमारे पेज के ऊपर और लेफ्ट साइड में दिखाई पड़ता है और ये क्या करता है, पेज में माप बताता है कितनी लंबाई चौड़ाई पेज है या फिर कितने किस पेज में किस जगह हम कार्य कर रहे हैं। तो रूलर जो है अगर आप उसको शो या फिर हाइड करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट आर का इस्तेमाल करेंगे। क्या करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट आर का इस्तेमाल करेंगे। क्वेश्चन नंबर टू का ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। और जो कंट्रोल शिफ्ट पी है वो आपका सुपर स्क्रिप्ट के लिए इस्तेमाल होता है। कंट्रोल शिफ्ट पी सुपर स्क्रिप्ट यानी कि पावर लगाने के लिए इस्तेमाल होता है। और कंट्रोल शिफ्ट बी आपका सब स्क्रिप्ट के लिए होता है। कंट्रोल शिफ्ट बी सब स्क्रिप्ट, और इसका काम क्या होता है, जैसे आपका कोई एक्स वन एक्स टू करके नीचे छोटा सा अंक लिखना होता है, वन टू थ्री कुछ भी, तब के लिए इस्तेमाल करते हैं। या फिर आप कह सकते हैं इसे एच टू ओ या फिर H two S O four जो भी केमिकल फार्मूले होते हैं उसमें जो नीचे छोटा सा टू या फिर थ्री कुछ भी लिखा जाता है उसके लिए आपका इस्तेमाल होता है subscript, control shift B. Okay, चलिए फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे, जो कि है कि हेडिंग थ्री के लिए शॉर्टकट की क्या है। हेडिंग थ्री के लिए शॉर्टकट की क्या होती है? तो देखिए अगर आपने कोई नॉर्मल टेक्स्ट लिखा, अगर आप चाहते हैं कि उसको आप हेडिंग थ्री में कन्वर्ट करें तो हेडिंग थ्री बनाने के लिए क्या करेंगे, ए नंबर अपना control plus S three, B number option है control plus two, C number option है कंट्रोल प्लस थ्री और डी नंबर ऑप्शन है कंट्रोल प्लस एस। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए, इसके लिए करेक्ट आंसर क्या होगा? तो हेडिंग थ्री के लिए क्या करते हैं, हेडिंग थ्री के लिए हमारे पास शॉर्टकट की जो होती है आपकी लिब्रे ऑफिस में क्या होती है, कंट्रोल थ्री होती है। हेडिंग थ्री के लिए क्या होती है, कंट्रोल थ्री। जबकि अगर आप एम एस ऑफिस यूज करते हैं, एम एस ऑफिस में हेडिंग थ्री के लिए क्या होता है, कंट्रोल ऑल्ट थ्री, लेकिन इसमें क्या होता है, कंट्रोल थ्री। ओके, चलिए फिर हम आते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर फोर पर, जो कि है साइकिल केस के लिए शॉर्टकट की क्या है। साइकिल केस के लिए शॉर्टकट की क्या होती है? ऑप्शन है आपके पास Control plus F three, B number option है शिफ्ट प्लस एफ थ्री और सी नंबर ऑप्शन है शिफ्ट प्लस एफ टू और डी नंबर ऑप्शन है कंट्रोल प्लस एफ फोर। तो बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। अगर आपको साइकिल केस करना है कि एक केस से दूसरे केस में सेंटेंस को बदलना है या फिर पैराग्राफ को बदलना चाहते हैं, तब के लिए क्या शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए यहाँ जो कंट्रोल एफ फोर होता है ना, कंट्रोल एफ फोर का काम होता है क्लोज करना है। कंट्रोल एफ फोर आपका क्लोज करने के लिए इस्तेमाल होता है, जबकि आपका जो शिफ्ट प्लस एफ थ्री है, शिफ्ट प्लस एफ थ्री इसका इस्तेमाल होगा साइकिल केस के लिए। तो क्वेश्चन नंबर फोर का बी नंबर जो ऑप्शन है shift plus F three option आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसी क्रम में अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। अगर आप लिब्रे ऑफिस में ट्रैक चेंज रिकॉर्ड करना है, अगर आप ट्रैक चेंज को रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, कौन सी शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे। ए नंबर अपना control shift B, B number अपना control shift C, C number option है कंट्रोल ऑल्ट सी और डी नंबर ऑप्शन है शिफ्ट प्लस यू. तो करेक्ट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर फाइव के लिए करेक्ट आंसर सेलेक्ट करें, क्या होगा। अगर आप ट्रैक चेंज को रिकॉर्ड करना चाहते हैं लिब्रे ऑफिस में, तब के लिए आप क्या शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे। तो तब के लिए क्या होता है आपके पास, तब के लिए आपके पास शॉर्टकट की होती है कंट्रोल शिफ्ट सी। किसका इस्तेमाल करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट प्लस सी का इस्तेमाल करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव का। बी नंबर जो ऑप्शन है कंट्रोल शिफ्ट सी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा, control shift C. Okay, five का बी नंबर जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट है, कंट्रोल शिफ्ट सी होता है लिब्रे ऑफिस में ट्रैक चेंज करने का। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में सबसे ज़्यादा प्रयोग होने वाली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कौन सी है। जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, कृत्रिम बुद्धि है, कृत्रिम बुद्धि में इस्तेमाल की जाने वाली सबसे जो है कि ज़्यादा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कौन सी है, कौन सी प्रोग्रामिंग जो है लैंग्वेज जो है कि सबसे ज़्यादा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने कृत्रिम बुद्धि के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन क्या आप, आपके पास H L A I L, फिर है लिस्प, फिर है एच टी एम एल, फिर है जावा। देखिए जो इसमें जावा है ना, जावा अधिकांश मोबाइल गेम डेवलपमेंट में इस्तेमाल होता है। जावा का इस्तेमाल अधिका-, अधिकांशतः एंड्रॉयड के ऐप के, के डेवलपमेंट यानी गेम के डेवलपमेंट में इस्तेमाल होता है। और एच टी एम एल है hyper text markup language. H T M L क्या होता है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, और इसका इस्तेमाल जो है कि अधिकांशतः जो है कि वेब पेज को डिजाइन करने में होता है। किसको डिजाइन करने में, वेब पेज को डिजाइन करने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और जो लिस्प है, लिस्प में होता है लिस्ट प्रोसेसर। क्या होता है, लिस्ट प्रोसेसर, और इसका इस्तेमाल जो है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का बी नंबर जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट होगा क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए। बी नंबर जो ऑप्शन है लिस्प, ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। यदि मारुति सुजुकी जो है कि एम आर एफ कंपनी से टायर खरीदती है, जो मारुति सुजुकी है वो एम आर एफ कंपनी से क्या करती है, खरीदती है एम टायर, तो इसमें कौन सा संबंध होगा, तो इनमें कौन से प्रकार का जो है कि ई कॉमर्स होगा या फिर जो है कि किस प्रकार का संबंध होगा। ए नंबर ऑप्शन है बी टू बी यानी business to business, B number option है बी टू सी यानी बिजनेस टू कंज्यूमर, सी नंबर ऑप्शन है सी टू बी और डी नंबर ऑप्शन सी टू सी। तो क्वेश्चन नंबर सेवन के लिए करेक्ट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर क्या है कि मारुति सुजुकी जो है कि हमारा कंपनी से टायर टायर खरीदती है तो उसमें किस प्रकार का संबंध होगा? तो क्या हो जाएगा? दोनों, देखिए दोनों जो है कि बिजनेस करने वाले हैं तो एक हो जाएगा बिजनेस टू बिजनेस। एक बिजनेस करने वाला जब दूसरे बिजनेस करने वाले से सामान खरीदता है तो उसको हम क्या बोलते हैं? B to B, business to business. Question number seven का ए नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट जो कि है अगर आप टोटल मनी में से लेस मनी पे करना चाहते हैं तो आप उसके लिए किसका उपयोग करते हैं? जो कोई सामान खरीदने ऑनलाइन जब हम सामान को खरीदारी करते हैं तो आप चाहते हैं कि जैसे कोई सामान किस कोई रेट है उसका सामान किसी सामान का रेट पाँच सौ रुपये, अगर आप चाहते हैं कि उसमें से कुछ कम पे करना पड़े, यानी पाँच सौ में से कुछ डिस्काउंट चाहते हैं, कुछ कम पे करना चाहते हैं, तब के लिए आपको किसका उपयोग करना चाहिए? ऑप्शन क्या आपके पास सी वी वी यानी card verification value, B number option है ओ टी पी यानी one time password, C number option option है आपके पास कूपन कोड और डी नंबर ऑप्शन है नन यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर सेलेक्ट करें क्या होगा? तो अगर आप टोटल मनी में से जैसे जो भी मनी है उसमें से अगर आप कुछ कम लेस मनी पे करना चाहते हैं तब के लिए क्या करेंगे आप? कूपन कोड होते हैं। कूपन कोड का जब हम इस्तेमाल करते हैं तो क्या होता है, हमारा रेट कुछ कम हो जाता है। तो क्वेश्चन नंबर एट का सी नंबर जो ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर एट का सी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट है। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन जो कि अनुराग कंप्यूटर किस देश में विकसित हुआ? जो अनुराग कंप्यूटर है किस देश में विकसित हुआ था? ऑप्शन है आपके पास इंडिया, बी नंबर ऑप्शन है यूएसए, सी नंबर ऑप्शन है जापान और डी नंबर ऑप्शन है नन ऑफ the above. तो करेक्ट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर क्या होगा? अनुराग कंप्यूटर जो है वो किस देश में विकसित हुआ था? इंडिया ने अपने देश इंडिया भारत में विकसित हुआ था, या फिर यूएसए यानी यूनाइटेड स्टेट अमेरिका में विकसित हुआ था, या फिर जापान में, या फिर इनमें से किसी में नहीं। क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर क्या है? तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर सेलेक्ट करें आप लोग क्या होगा? तो देखिए जो अनुराग कंप्यूटर है वो कहाँ विकसित हुआ था? इंडिया में। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पर जो कि है डेबिट कार्ड कितने अंकों का होता है? जो डेबिट कार्ड होता है उसका नंबर कितने अंकों का होता है? तो बताइए डेबिट कार्ड कितने अंकों का होता है? पंद्रह अंकों का, चौदह अंकों का, सोलह अंकों का या फिर बारह अंकों का। क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर क्या होगा कि डेबिट कार्ड कितने अंकों का होता है? पंद्रह, चौदह, सोलह या फिर बारह। तो जो आपका डेबिट कार्ड है ना, डेबिट कार्ड कितने अंकों का होता है? सोलह अंकों का होता है। क्वेश्चन नंबर जो टेन है, टेन का सी नंबर जो ऑप्शन है सोलह ऑप्शन करेक्ट होगा, क्योंकि जो आपका डेबिट कार्ड होता है इस पर सोलह अंकों का नंबर होता है और इसके पीछे तीन अंकों का सीवीवी यानी कार्ड वेरिफिकेशन वैल्यू भी होता है। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पर जो कि है माइक्रो एटीएम सेवा किस वर्ष शुरू की गई? जो माइक्रो एटीएम की सेवा है वो किस वर्ष शुरू की गई थी? 2016 में, 2000 में, 2018 में या फिर 2015 में? बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा? माइक्रो एटीएम, एटीएम क्या होता है? ऑटोमेटेड टेलर मशीन होता है। और माइक्रो एटीएम की बात करें कि माइक्रो एटीएम सेवा जो है कि किस वर्ष शुरू की गई थी, कब से इसकी शुरुआत हुई थी माइक्रो एटीएम की? तो या सोलह से, 2000 से 2018 से या फिर 2015 से। तो माइक्रो एटीएम जो सेवा ये शुरुआत कब की गई थी? 2018 से। क्वेश्चन नंबर 11 का सी नंबर जो ऑप्शन है 2018, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12 पर, जो कि निम्न में से कौन सा नेटवर्किंग डिवाइस नहीं है? राउटर, गेटवे, फायरवॉल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अगर हम बात करें नेटवर्किंग डिवाइस की, तो नेटवर्किंग डिवाइस इनमें से कौन सा नहीं है? रूटर है, गेटवे है, फायरवॉल है और इनमें से कोई नहीं। तो इसमें देखिए जो राउटर और गेटवे दोनों जो हैं कि आपके नेटवर्किंग डिवाइसेस हैं, लेकिन जो है आपका फायरवॉल आपका एक सिक्योरिटी सिस्टम होता है आपके कंप्यूटर के लिए, एक प्रोग्राम होता है। तो ये जो है कि आपका क्या है, ये आपका नेटवर्किंग डिवाइस नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर। तो क्वेश्चन जो थर्टीन है, पॉइंट ऑफ सेल यानी अर्थात P O S, P O S का फुल फॉर्म क्या होता है? पॉइंट ऑफ सेल। तो पी ओ एस में किस प्रकार का प्रिंटर उपयोग होता है? जो पी ओ एस में पॉइंट ऑफ सेल होता है उसमें किस प्रिंटर का इस्तेमाल होता है? ए नंबर ऑप्शन है thermal printer, B number option है dot matrix printer, C number option है लेजर प्रिंटर और डी नंबर ऑप्शन है कि इनमें से कोई नहीं। तो जो आपका पॉइंट ऑफ सेल यानी P O S point of sale जो कि, तो ये आपका किस प्रिंटर का उपयोग करता है बताइए? थर्मल का, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर का या फिर लेजर प्रिंटर का या फिर ए और बी दोनों, यानी कि थर्मल और डॉट मैट्रिक्स दोनों का। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, क्योंकि ये जो है कि आपका थर्मल प्रिंटर और डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर इन दोनों का इस्तेमाल करता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है आपका कि इंडिया में कितने बैंक स्विफ्ट कोड के साथ लिंक है। इनमें से आपको बताना है कि अपने देश में कितने जो है बैंक हैं जो कि स्विफ्ट कोड यानी कि society for world wide inter bank financial telecommunication जो होता है स्विफ्ट कोड, उसके साथ लिंक हैं। ए नंबर ऑप्शन एक सौ बीस, बी नंबर ऑप्शन एक सौ इक्यावन, सी नंबर ऑप्शन एक सौ सात और डी नंबर ऑप्शन एक सौ दस। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का करेक्ट आंसर क्या होगा कि कितने जो है कि बैंक जो है स्विफ्ट कोड के साथ लिंक हैं, तो उसमें हो जाएंगे एक सौ सात। कुल एक सौ सात बैंक जो है कि आपके स्विफ्ट बैंक से लिंक्ड हैं। इंडिया के कुल एक सौ सात बैंक ऐसे हैं जिन्हें स्विफ्ट कोड के साथ लिंक किया गया है। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर फिफ्टीन पर। I am P S की शुरुआत कब हुई थी? I am P S की शुरुआत कब हुई थी? सन 2015 में, 2010 में, 2005 में या फिर 2007 में। तो I am P S क्या होता है? I am P S होता है इमीडिएट पेमेंट सर्विस होता है ना, तो आई इमीडिएट पेमेंट होता है इसमें। तो क्वेश्चन नंबर इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? I am P S की शुरुआत कब की गई थी? 15 में, 10 में, 2005 में या फिर 2007 में। तो इसकी शुरुआत हुई थी सन 2010 में। क्वेश्चन नंबर 15 का बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बात हैं क्वेश्चन नंबर 16 पर। ओपन ऑफिस आर्ग किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? जो ओपन ऑफिस आर्ग है तो वो जो है किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? क्लोज सोर्स सॉफ्टवेयर है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ओपन ऑफिस ऑर्ग की बात करें तो वो किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? ओपन ऑफिस ऑर्ग जो है कि आपका एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर होता है ओपन ऑफिस ऑर्ग। सिक्सटीन का सी नंबर जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। सिक्सटीन का सी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर, जो कि है कंप्यूटर नेटवर्क में प्रयोग में कंप्यूटर नेटवर्क में प्रयोग के लिए बनाया गया ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा? इनमें से कौन सा ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम था जो कि कंप्यूटर नेटवर्क में प्रयोग के लिए बनाया गया था या फिर बनाया गया है? तो ये नंबर ऑप्शन है एम एस डॉस यानी Microsoft disk operating system. B number option है लाइनक्स, यानी जो है कि आपका लिनस टॉरवाल्ड्स के द्वारा लॉन्च किया गया था लाइनक्स को, और एम एस डॉस बना, बनाया गया था बिल गेट्स के द्वारा, और जो विंडोज थ्री पॉइंट जीरो है, फिर है M S Windows N T. तो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज जो एन टी है ये जो एक नेटवर्क में प्रयोग के लिए बनाया गया था। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का डी नंबर जो ऑप्शन है M S Windows N T. N T का क्या मतलब होता है? एन टी का मतलब होता है न्यू टेक्नोलॉजी। एन टी है न्यू टेक्नोलॉजी और एम एस है माइक्रोसॉफ्ट, यानी माइक्रोसॉफ्ट विंडोज एन टी। तो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज जो एन टी है ये आपका कंप्यूटर नेटवर्क में प्रयोग के लिए इस्तेमाल किया गया है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का डी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन पर, जो कि है सर्वर से मेल बॉक्स में ईमेल को डाउनलोड करने वाली प्रोटोकॉल कौन सी है? सर्वर से जो मेल बॉक्स में ईमेल को डाउनलोड करती है वो जो है प्रोटोकॉल कौन सी है? एस एम टी पी यानी simple mail transfer protocol, P O P यानी post office protocol, C number option है I am A P यानी इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल, या फिर एच टी टी पी यानी hyper text transfer protocol. Question number eighteen का करेक्ट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर एटीन का करेक्ट आंसर क्या है बताइए। क्वेश्चन नंबर एटीन का करेक्ट आंसर क्या है? सर्वर से मेल बॉक्स में ईमेल को डाउनलोड करने वाली प्रोटोकॉल कौन सी है? तो उसमें क्या हो जाएगा आपका पीओपी। क्या होगा? पीओपी, पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल जो है कि सर्वर से मेल बॉक्स को ईमेल में डाउनलोड करता है, मेल बॉक्स में डाउनलोड करता है ईमेल से। तो क्वेश्चन नंबर एटीन का बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, जो कि है यूपीआई द्वारा अधिकतम कितना पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं। यूपीआई यानी यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस क्या होता है? यूपीआई क्या होता है? यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। और इसे जो है लॉन्च किया गया था national payment corporation of India के द्वारा लॉन्च किया गया था। और जो ऑप्शन है इसके पास कि कितने पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं अधिकतम, तो ए नंबर ऑप्शन है दस हज़ार, बी नंबर ऑप्शन है बीस हज़ार, सी नंबर ऑप्शन है पचास हज़ार और डी नंबर ऑप्शन है एक लाख। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का करेक्ट आंसर क्या हुआ? क्वेश्चन नंबर नाइनटीन के लिए करेक्ट आंसर क्या है? तो अगर हम बात करें यूपीआई यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस की, तो यूपीआई जो है कितना पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं? तो यूपीआई क्या होता है? अधिकतम एक लाख रुपए ट्रांसफर कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का डी नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। अधिकतम जो है कि हम एक लाख रुपए ट्रांसफर कर सकते हैं। फिर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, जो कि है ओटीपी को बहुत ही सिक्योर माना जाता है, क्योंकि यह ओटीपी को बहुत ही सिक्योर क्यों माना जाता है? ए नंबर ऑप्शन है every time it is different, बी नंबर ऑप्शन है इट इज़ सीक्रेट और बी सी नंबर ऑप्शन है बहुत नहीं दोनों और डी नंबर ऑप्शन है नन ऑफ द एबव. तो बताइए ओ टी पी को बहुत ही सिक्योर क्यों माना जाता है? क्योंकि यह हमेशा डिफरेंट अलग अलग होता है। बी नंबर ऑप्शन है कि यह सीक्रेट होता है, सी नंबर ऑप्शन है कि यह दोनों और डी नंबर ऑप्शन है कि इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर जो आपका ट्वेंटी है, ट्वेंटी करेक्ट आंसर क्या होगा? ट्वेंटी के लिए हो जाएगा आपका एंड बी बोथ, यानी कि क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का सी नंबर जो ऑप्शन है बहुत ही ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, क्योंकि ओ टी पी बहुत ही सिक्योर माना जाता है क्योंकि यह हमेशा अलग अलग आता है और साथ में सीक्रेट भी होता है। फिर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, लाइनक्स की खोज किसने की थी? जो लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है उसकी खोज किसने की थी? जैसा कि अभी मैंने पूर्व के क्वेश्चन में बताया आपको कि लाइनक्स के खोजकर्ता कौन है, तो A number option Linus Torvalds, B number option है Bill Gates, C number option है विंट कर्फ और डी नंबर ऑप्शन है रे टॉमलिंसन। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का करेक्ट आंसर क्या होगा? लाइनक्स की खोज किसने की थी? तो लाइनक्स की खोज करता है लिनस टॉरवाल्ड्स। लिनस टॉरवाल्ड्स ने हेलसिंकी यूनिवर्सिटी में 1991 में इसका प्रथम संस्करण रिलीज किया था। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number twenty two, vacuum tube की खोज किस वर्ष हुई थी? जो वैक्यूम ट्यूब है जो कि पहली पीढ़ी के कंप्यूटरों में मुख्य रूप से इस्तेमाल किया था। वैक्यूम ट्यूब कहाँ इस्तेमाल किया गया था? पहली पीढ़ी के कंप्यूटरों में ज़्यादातर इस्तेमाल किया गया था। और जब वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल होता उस समय जो है कंप्यूटर बहुत बड़े आकार के हो रहे थे। उस समय आपका बनाए गए थे एनिएक, जो कि लगभग पचास फीट लंबा और जो है कि एक सौ तीस टन वजन का और साथ में जो है वो 150 किलोवाट विद्युत की क्षमता भी लेता था। तो जो है कि बहुत ज़्यादा क्षमता हो गया और साथ में जो है कि लगभग 150 में से 70 किलोवाट जो है कि आपके कंप्यूटर को ठंडा करने के लिए जो भी यंत्र लगाए जाते थे उनकी खपत होती थी बिजली की। तो जो वैक्यूम ट्यूब लगा कर जो भी कंप्यूटर बनाए थे वो बहुत ही खर्चीले होते थे। और इसमें जो वैक्यूम ट्यूब इसकी खोज कब हुई थी, तो इसके करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? वैक्यूम ट्यूब की खोज खोज कब हुई थी? नाइनटीन जीरो फोर, उन्नीस सौ चार में वैक्यूम ट्यूब का खोज हो गया था। लेकिन जो है पहली पीढ़ी कब से मानी जाती है? नाइनटीन फोर्टी फोर से मानी जाती है पहली पीढ़ी कंप्यूटर की। तो वैक्यूम ट्यूब की खोज कब हुई थी? नाइनटीन जीरो फोर, पहले ही वैक्यूम ट्यूब की खोज हो चुकी थी। फिर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, ईमेल में सी सी का क्या अर्थ है? ईमेल में सी सी का क्या अर्थ होता है? ए नंबर ऑप्शन है carbon copy, B number option है carbon code, C number option है कोड कॉपी और डी नंबर ऑप्शन है नन, यानी कि इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का करेक्ट आंसर क्या होगा कि ईमेल में सी सी का क्या मतलब होता है? Carbon copy, carbon code, code copy या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सी सी क्या होता है आपका? Carbon copy. Question number twenty three का ए नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, कार्बन कॉपी होता है सी सी का मतलब। ट्वेंटी थ्री का ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। सी सी क्या होता है? Carbon copy. फिर हम बढ़ते हैं question number twenty four, digital certificate क्या होता है? डिजिटल सर्टिफिकेट क्या होता है? ऑप्शन है आपके पास the help, this helps us to know that whether a website is secure और not, यानी कि ये बताता है कि कोई वेबसाइट सिक्योर है या फिर नहीं है। बी नंबर ऑप्शन है कि दिस इज़ एन ऑनलाइन, यानी कि यह एक ऑनलाइन सर्टिफिकेट है। सी नंबर ऑप्शन है कि this is a type of certificate, एक जो एक सर्टिफिकेट यानी प्रमाण पत्र का प्रकार है। और डी नंबर ऑप्शन है कि इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो जो आपका डिजिटल सर्टिफिकेट ये करता है, हमें हेल्प करता है जानने के लिए कि कोई वेबसाइट सुरक्षित है या फिर अनसिक्योर है, बताइए। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की ओर, जो कि किसी भी डॉक्यूमेंट में सबसे ऊपर क्या होता है। अगर हम कोई भी डॉक्यूमेंट ओपन करते हैं, फिर कोई भी प्रोग्राम ओपन तो उस पर सबसे ऊपर क्या मिलेगा? Title bar, status bar, document name या फिर मेनू बार। करेक्ट आंसर क्या होगा? सबसे ऊपर क्या होता है? चाहे जो भी हम प्रोग्राम ओपन करें उसमें सबसे ऊपर क्या आता है? टाइटल बार आता है कि स्टेटस बार आता है कि डॉक्यूमेंट नेम आता है कि मेनू बार आता है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का करेक्ट आंसर क्या है कि सबसे ऊपर क्या होता है? Title bar, status bar, document name या फिर मेनू बार। तो सबसे ऊपर क्या होता है आपका? टाइटल बार। सबसे ऊपर क्या मिलेगा आपको? टाइटल बार मिलेगा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का ए नंबर जो ऑप्शन है टाइटल बार, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। किसी भी डॉक्यूमेंट में सबसे ऊपर क्या होता है? टाइटल बार। ट्वेंटी फाइव का ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। तो इस तरह से आज के हमारे ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। इस तरीके से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को पाने के लिए आप हमारे चैनल Naval IT Studio को सब्सक्राइब कर लें और साथ में नीचे बेल आइकन को भी प्रेस करते हैं, जिससे कि जब भी कोई वीडियो अपलोड की जाए फिर कोई भी क्लास हो उसका नोटिफिकेशन आपको अवश्य मिल सके और आप अपने बेहतर एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर सकें। Okay friends, thanks for watching. फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के साथ।